आज हम बात करेंगे ऐसे बिजनेस की जिसकी चमक सबसे ज़ादा है जिहां डाइमन बिजनेस की तो सबसे पहले इसके मार्केट साइज के बारे में बात करते हैं जो 2018 में था 87.3 बिलियन डालर यानि की 6.5 लाग करोड रुप इसका उपयोग जोएलरी के साथ साथ इंडस्ट्रियल यूज में भी किया जाता है क्योंकि चमकदार होने के साथ साथ ये दुनिया का सबसे हार्ड मटरियल है जिसकी वजह से काच कटिंग, लेथ मशीनों इत्यादी में इसका यूज किया जाता है तो सबसे पहले एक्स्ट्रेशन की अगर हम बात करें तो अफ्रीका में केवल अफ्रीका में 65% जो है वो raw material इसका पाया जाता है उसके बाद mining की अगर बात करें कि mining क्या से की जाती है तो mining यहाँ पे दो तरह से होती है एक तो open pit मतलब कि गड़ा खुद के mine किया जाता है और एक दूसरी होती है जिसका नाम है underground mining यानि की एक एक किलोमेटर नीचे तक से इसको निकाला जाता है इसके साथ साथ marine में यानि की समुद्र में भी mining की जाती है अब इसकी छटाई जो होती है वो होती है color के आधार पे size के आधार पे, shape के आधार पे और quality के आधार पे इसके बाद में आती है cutting and polishing, cutting and polishing जो होती है वो चार size में classify की जाती है, यानि की cut, color, clarity और carrot, मतलब की किस तरह का cut किया हुआ है diamond, उसका color क्या है उसकी clarity कितनी है और वो कितने carrot का है उसके बाद उसको wholesalers को बेज दिया जाता है wholesalers को कहा बेचा जाता है exchange में बेचा जाता है जिसको हम कहते है बोर्स और ऐसे 30 बोर्स पूरे दुनिया में पाए जाते है और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि दुनिया का सबसे बड़ा बोर्स जो है वो मुंबई में है जिसका नाम है भारत diamond बोर्स और सूरत में भी दुनिया का सबसे बड़ा diamond बर्स बनने जाते है और एक और बात important है कि हर 10 में से 9 diamond इंडिया में polish और cut उसके बाद में जो next process होता है उसका नाम है jewelry manufacturing तो आप समझी गया होंगे कि अब जब wholesalers जो है वो designers को retailers को ये polish किये हुए और cut किये हुए diamonds बेच देते हैं और उसके बाद जो designers होते हैं वो उनको jewelry के अन्गूप और polish करते हैं और cutting करके उसकी final उसका shape दे देते हैं और उसके बाद last process आता है retailing यानि कि उसको बेच दिया जाता है इसके बाद में एक बहुत important चीज diamond business में उती हो authenticity यानि कि उसकी प्रामानिकता और उसके लिए एक process है उसका नाम है kimber day process और उसको certificate of origin भी कहा जाता है तो government एक certificate issue करती है जिससे कि कि किसी तरह का conflict ना हो और पूरा assurance मिले कि ये diamond जो है वो कहां से है और ये बिलकुल pure diamond है अब अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में लगभग 10 लाख लोगों पर रोजगार देती है इंडेस्ट्री बिलकुल transparent diamond अगर है बिना किसी color का तो उसको सबसे pure माने जाते है गोल कॉंडा में ये पाया जाता है कोहिनूर भी महीं से निकला है और भी काफी सारे प्रसिद्ध हीरे जो हैं वहां से निकला है इसके अलावा सबसे बड़ा polishing and cutting का market जो है वो है सूरत सूरत में एंटर होने वाला हर हीरा छे decimal point तक वे किया जाता है मतलब कि उसको point के बाद भी 6 अंकों तक उसको मापा जाता है और सूरत में दुनिया की 75 प्रतिशत cutting और polishing का का काम होता है पूरे process की तो आपने देखा कि 6 steps होते हैं पर सूरत में cutting and polishing के के एवल 36 steps होते हैं और फिर 17 steps होते हैं quality check के मशीनों से और export human eyes से diamond का business जो है वो काफी ज़्यादा sophisticated business माने जाता है और जो final step बाली जाती है इसकी best diamonds के लिए वो है forever mark inscription कुछ ही hero में forever mark inscription किया जाता है जो की best diamonds जो हम कहते हैं उनमें होता है और ये इसमें क्या होता है कि आपका जो इनसान का बाल होता है उसका 5000 वा हिस्सा इतनी मोटाई से वहां पे नमबर लिखा जाता है जहां ये diamond कटते हैं उसका planning department का head आपको पता है कौन सी class का pass out का है वो सातवी pass है तो इसका मतलब यह है कि अगर आपकी आँखें तेज और पार्खी है और हातों में कारेगरी है और सात में लगन है तो आप इस business में इंटर कर सकते हैं तो आज हमने देखा कि diamond का business किस तरह से होता है उसके पूरे process देखें उसके steps देखें कहां पर यह होता है यह सारी चीज़े देखीं हम किसी दूसरे business के बारे में और किसी दूसरी चीज़ के बारे में अगले episode में बात करेंगे तब तक के लिए हम सब्सक्राइब करें